नमस्कार, स्वागत आप सभी का। आप देख रहे हैं amar ujala डॉट कॉम और आपके साथ मैं हूं प्रतीक्षा। 2021 के पद्म पुरस्कार वितरित कर दिए गए हैं। राष्ट्रपति भवन में आयोजित कार्यक्रम में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कुल 119 लोगों को पद्म पुरस्कार बांटे हैं, जिनमें 7 पद्म विभूषण, 10 पद्म भूषण और 102 पद्मश्री शामिल हैं। 119 लोगों की इस सूची में 29 महिलाएं हैं जिन्होंने अपने अपने क्षेत्र में बुलंदी हासिल कर विश्व भर में परचम लहराया और पद्म सूची में अपना नाम अंकित कराया है। इन 29 महिलाओं में कुछ मरणोपरांत भी सम्मानित की गई हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताते हैं कि वो कौन सी महिलाएं हैं जिन्होंने अपना दबदबा पद्म सूची में बनाए रखा है और पद्म पुरस्कारों की रेस में आगे बढ़ी हैं। इस सूची में सबसे पहला नाम आता है कृष्णन नायर शांति कुमारी चित्रा का। जी हां, इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। ज्यादातर लोग इन्हें एस चित्रा के नाम से जानते हैं। चित्रा ने रीजनल सिनेमा के साथ-साथ बॉलीवुड के भी कई सारे गीत गाए हैं। कर्नाटक संगीत में पारंगत हैं और प्लेबैक सिंगिंग में इन्होंने अपनी पहचान बनाई है। पद्म सूची की अगली कड़ी में नाम आता है सुमित्रा महाजन का। जी हां, पद्म विभूषण से इन्हें नवाजा गया है। देश की जानी मानी पॉलिटिशियन हैं, राजनीतिज्ञ हैं और आपको बता दें कि साल 2014 से लेकर 2019 तक लोकसभा की स्पीकर भी रह चुकी हैं। इस साल उन्हें देश के तीसरे सबसे बड़े सिविलियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला नाम इस कड़ी में आता है पी अनीता का। इन्हें पद्मश्री से नवाजा गया है। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई से ताल्लुक रखने वाली पी अनीता भारतीय महिला बास्केटबॉल टीम की कप्तान हैं। अनीता 30 से ज्यादा मेडल अपने नाम कर चुकी हैं। अगला नाम है भूरी बाई का। जी हां, इन्हें पद्मश्री से नवाजा गया है। भील आर्ट एक विलुप्त होती आर्ट फॉर्म है जिसे जीवंत बनाए रखने और देश भर में इसे चर्चा का विषय बनाने का श्रेय इन्हीं को जाता है, इसलिए इन्हें पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसी कड़ी में अगला नाम है लखमीमी बरुआ का। इन्हें भी पद्मश्री से नवाजा गया है। असम की रहने वाली लखमीनी एक महिला बैंकर हैं। इन्हें महिला सशक्तिकरण और महिलाओं की जिंदगी में एक सफल और निश्चित बदलाव लाने के लिए सम्मानित किया गया है। इस सूची का अगला नाम है रजनी बेक्टर का। जी हां, इन्हें भी पद्मश्री से नवाजा गया है। लुधियाना पंजाब की रहने वाली रजनी बेक्टर न सिर्फ महिलाओं के लिए बल्कि हर एक शख्स के लिए प्रेरणा है। उन्यासी साल की रजनी ने अपने छोटे से किचन से एक बड़े बिस्किट और ब्रेड बिजनेस की शुरुआत की है और आज वो बड़ी बिजनेस वुमन के नाम से जानी जाती हैं। अगला नाम है संखुमी बॉलचुआक का। पद्मश्री से नवाजी जाने वाली बॉलचुआक मिजोरम की सोशल वर्कर हैं।
और मीजो सोसाइटी के हक के लिए लगातार लड़ाई करती रही हैं। इन्होंने मीजो समाज की बेहतरी और उत्थान के लिए बहुत सारे काम किए हैं। इस सूची का अगला नाम पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है और वो नाम है मैरी कॉम का। जी हाँ, बॉक्सिंग की दुनिया का ऐसा नाम जिसे वर्ल्ड चैंपियन के नाम से जाना जाता है। इस बार उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। भारत में महिला बॉक्सिंग का चेहरा और एमसी मैरी कॉम दोनों ही एक दूसरे के पूरक हैं। अगला नाम है सूची में कंगना रनौत का, जिन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। इस साल अपने अभिनय की वजह से लोगों के बीच आकर्षण का केंद्र बन चुकी अभिनेत्री कंगना रनौत को भी पद्मश्री से नवाजा गया है। पिछले महीने ही कंगना को उनकी फिल्म पंगा और मणिकर्णिका के लिए द क्वीन ऑफ झांसी के लिए भी नेशनल अवार्ड मिल चुका है। खेल जगत से ही अगला नाम है पीवी सिंधु का। जी हां, भारत की स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु को भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण मिला है। इस सूची का अगला नाम सिनेमा जगत से है और वो है एकता कपूर। जी हां, भारत की सबसे लोकप्रिय निर्माता और निर्देशक एकता कपूर को प्रदर्शन और कला में उनके योगदान के लिए चौथा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया गया है। अगला नाम है सुश्री बिजॉय चक्रवर्ती का। सार्वजनिक क्षेत्र में काम करते हुए सुश्री बिजॉय चक्रवर्ती को उनके योगदान के लिए इस साल पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इस सूची का अगला नाम भी है खेल जगत से। जी हां, वो नाम है टेबल टेनिस के खिलाड़ी मौमा दास का, जिन्हें पद्मश्री से नवाजा गया है। अपने बेहतरीन खेल से मौमा दास ने भारत सहित विश्व भर में अपना नाम रोशन किया है, इसलिए इस बार उन्हें पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पद्म पुरस्कारों की सूची में अगला नाम है राधे देवी का। राधे देवी मणिपुर की एक जानी मानी ट्रेडिशनल ब्राइडल वेयर डिजाइनर हैं। 88 साल की राधे देवी ने पारंपरिक मणिपुर ब्राइडल आउटफिट को पूरी दुनिया में ऐसी फेमस कर दिया कि उसे नई पहचान मिल गई। इस सूची का अगला नाम है शांति देवी का, जिन्हें पद्मश्री से नवाजा गया है। ओडिशा की शांति देवी को कोरापुटिया गांधी के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने विनोबा भावे के आंदोलन से प्रेरित होकर खुद को समाज के लिए समर्पित करने का फैसला किया। शांति अनाथ बच्चों और दुखियारी महिलाओं के लिए बहुत काम करती हैं। सूची का अगला नाम है अंशु जामसेनप्पा का। अंशु पद्मश्री से नवाजी जा चुकी हैं। अंशु जामसेनप्पा एक भारतीय पर्वतारोही हैं और वो पहली महिला हैं जिन्होंने एक सीजन में दो बार माउंट एवरेस्ट फतेह किया है। इसके साथ ही ये सबसे कम समय में डबल समिट अटेंड करने वाली पर्वतारोही भी रह चुकी हैं, जिन्होंने पांच दिनों के भीतर ये काम किया है। इस सूची का अगला नाम पूर्णमासी जानी के पास आकर रुकता है और उन्हें मिला है पद्मश्री। जी हां, ओडिशा की पूर्णमासी जानी को कला के क्षेत्र में उनके प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया गया है। शिक्षित न होने के बावजूद भी पूर्णमासी ने पचास हजार से ज्यादा भक्ति गीत उड़िया, संस्कृत और कई भाषाओं में लिखे और गाए हैं। अगला नाम है प्रकाश कौर का, जिन्हें पद्मश्री से नवाजा गया है।
जालंधर की प्रकाश कौर ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि दूसरे बच्चों को उनकी तरह दुख से न गुजरना पड़े। प्रकाश कौर ने करीब 80 अनाथ और अस्वीकार की गई लड़कियों की देखरेख की है और उन्हें सही दिशा देकर बेहतर जीवन दिया है। दूसरा नाम है संजीदा खातून का। संजीदा खातून को पद्मश्री से नवाजा गया है। ये बांग्लादेश की म्यूजिकोलॉजिस्ट हैं। उन्हें बांग्लादेश मुक्ति संग्रामी शिल्पी संस्था की फाउंडर भी माना जाता है और सोशल वर्क और आर्ट्स के क्षेत्र में ये एक जाना माना नाम है। अगला नाम है नीरू कुमार का। सोशल वर्क यानी सामाजिक सेवा के क्षेत्र में नीरू कुमार शुरू से जुड़ी रही हैं। नीरू कुमार का संबंध दिल्ली से है। वो लंबे समय से समाज सेवा के लिए समर्पित हैं। अगला नाम है लाजवंती का। लाजवंती को पद्मश्री से नवाजा गया है। त्रिपुरा की रहने वाली सड़सठ वर्षीय लाजवंती फुलकारी कारीगर हैं। इन्होंने पंजाबी फुलकारी की कला को जीवंत किया है और उसी क्षेत्र में बेहतर काम किया है। इस सूची का अगला नाम है बीरूबाला रंभा का। इन्हें भी पद्मश्री से नवाजा गया है। असम की बीरूबाला को चुटनी देवी की तरह ही समाज में अंधविश्वास का खामियाजा भुगतना पड़ा था और इस अत्याचार के खिलाफ उन्होंने बड़ी लड़ाई लड़ी है। इस सूची का अगला नाम है बॉम्बे जयश्री रामनाथ का। इन्हें भी पद्मश्री से नवाजा गया है। अट्ठावन साल की जयश्री मूल रूप से कोलकाता की रहने वाली हैं। संगीत जगत का जाना माना चेहरा है, जाना माना नाम है। जयश्री शास्त्रीय संगीत और फिल्मी संगीत दोनों में ही अपनी अलग पहचान बना चुकी हैं और इसी संगीत की दुनिया में योगदान के लिए उन्हें इस साल सम्मानित किया गया है। ये नाम ऐसा नाम है जिसे आप और हम शायद सुनते और जानते आए हैं, सिंधुताई सपकाल। जी हाँ, पद्मश्री से इस साल सिंधुताई को नवाजा गया है। इन्हें लोग माई के नाम से भी जानते हैं। सपकाल का ये नाम तब पड़ा जब इन्होंने एक हजार अनाथ बच्चों को अपनी छत्र छाया में उनकी मां बनकर पाला था। इस सूची का अगला नाम है विदुषी के एस जयलक्ष्मी। जी हाँ, साहित्य और शिक्षा के जगत में उनका योगदान सर्वोपरि है और उन्हें पद्मश्री से नवाजा गया है। वह सुधर्मा की संयुक्त संपादक भी हैं, जो संस्कृत के सबसे पुराने दैनिक समाचार पत्रों में से एक है। चुटनी देवी का जिक्र हमने पहले ही किया था और उन्हें भी इस साल पद्मश्री से नवाजा गया है। हमारे समाज में अभी भी महिलाओं को किस तरह से मुश्किलों और तिरस्कारों का सामना करना पड़ता है, इसका जीता जागता उदाहरण है झारखंड की चुटनी देवी। चुटनी देवी को उनके गांव वालों ने चुड़ैल करार देकर गांव से बाहर निकाल दिया था, मगर इस बात से भी चुटनी देवी टूटी नहीं। उन्होंने समाज की इन बुराइयों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और अपनी जैसी तमाम उन औरतों की मदद की।
और इस सूची का अगला नाम है दुलारी देवी। बिहार की दुलारी देवी को सामाजिक कार्यों के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। मधुबन जिले के रांटी गांव की दुलारी देवी शिक्षित नहीं है, लेकिन मधुबनी पेंटिंग को उन्होंने दुनिया भर में शोहरत दिलाई है। इसी कड़ी में अगला नाम है मृदुला सिन्हा का। इन्हें भी पद्मश्री से नवाजा गया है। इन्हें साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में अतुलनीय योगदान के लिए पद्मश्री दिया गया है। ये गोवा की राज्यपाल भी रह चुकी हैं और इनका ताल्लुक बिहार से है। और 29 महिलाओं की इस सूची में सबसे अंतिम नाम है तुलसी गौड़ा का, जिनकी चर्चा देश भर में हो रही है। तुलसी गौड़ा को पर्यावरण संरक्षण के लिए कई सारे पुरस्कार मिले हैं। अपनी पूरी जिंदगी तुलसी ने पर्यावरण संरक्षण को समर्पित कर दी है, इसलिए इस साल उन्हें पद्म सम्मान से सम्मानित किया गया है। इन महिलाओं ने अपने अपने क्षेत्र में अपना लोहा बनवाया है और इस वीडियो के जरिए हमारी कोशिश यही थी कि हम इन महिलाओं को शुभकामनाएं दे सकें और इनको सराह सकें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप बने रहिए amar ujala डॉट कॉम के साथ। शुक्रिया।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।